हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल GYAN GANGA HINDI में। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सीबीएसई क्लास टेंथ के चैप्टर थ्री भूमंडलीकृत विश्व का बनना। तो ये आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला है कि आधुनिक युग से पहले, यानी अभी हम लोग जिस युग में हैं उससे पहले क्या हालात थे। तो याद रहे, जब हम वैश्वीकरण की बात करते हैं तो आमतौर पर हम एक ऐसी आर्थिक व्यवस्था की बात करते हैं जो मोटे तौर पर पिछले 50 सालों में हमारे सामने आई है। वैश्वीकरण का मतलब हुआ कि पूरे विश्व का एक जगह आ जाना और एक समाज बना करके एक साथ मिलजुल करके काम करना। तो अगर वैश्वीकरण की बात होती है तो हम मोटे तौर पर मान लेते हैं कि ये हमारा गतिविधि जो है, वैश्वीकरण बनने की जो प्रक्रिया है, लगभग आज से 50 साल वर्ष पहले की है। लेकिन अगर हम लोग इसको और ज़्यादा ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि ये 50 साल नहीं बल्कि उसके और पहले से भी ऐसी गतिविधि चल रही थी। तो आइए देखते हैं। लेकिन जैसा कि इस अध्याय में देखेंगे, भूमंडलीकरण विश्व बनने की प्रक्रिया, यानी अभी जो भूमंडलीकरण की बात हम कर रहे हैं, भूमंडलीकृत विश्व, भूमंडलीकृत मतलब जो भूमंडलीकरण के द्वारा बनी हुई स्थिति है। अब सवाल आता है कि भूमंडलीकरण क्या है। तो भूमंडलीकरण का मतलब है कि संपूर्ण विश्व का एक गांव के रूप में बदल जाना। ठीक है, भूमंडलीकरण का मतलब हुआ कि संपूर्ण विश्व का एक गांव के रूप में बदल जाना। यानी आज आप लोग देख रहे हैं कि हर देश, चाहे वो हमसे कितना ही दूर क्यों ना हो, लेकिन वो हमसे जुड़ गया है, वो हमसे जुड़ा हुआ है। और ये जुड़ने की जो क्रिया है वही जो है भूमंडलीकृत विश्व को दर्शाता है। तो भूमंडलीकृत विश्व बनने की प्रक्रिया जो है आज से नहीं बल्कि बहुत पहले से, व्यापार का काम की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते लोगों का, पूंजी व बहुत सारी चीज़ों की वैश्विक आवाजाही का एक लंबा इतिहास रहा है। यानी जो वैश्वीकरण की प्रक्रिया है उसको पूरा करने में भूमंडलीकृत ने बहुत पहले से ही काम करना शुरू कर दिया है। जैसे शुरू शुरू में आप लोग पढ़े होंगे कि व्यापार किया जाता था, मेसोपोटामिया हो गया, तो उस तरीके से बहुत से ऐसे पुराने देश थे जिनसे हमारा व्यापार शुरू शुरू में ही होता था। उसी तरह लोग काम की तलाश में एक जगह से दूसरे जगह जाते थे। उसी तरह बहुत सी चीज़ें थी जिनको एक जगह से दूसरे जगह आने और जाने का बहुत ही लंबा इतिहास रहा है। नेक्स्ट है, आज जब हम अपने जीवन के वैश्विक आपसी संपर्कों के बारे में सोचते हैं तो हमें उन युगों के बारे में भी जानना चाहिए जिनसे गुजरती हुई यह दुनिया ऐसी बनी है। तो अभी जो हमने बात बताया कि भूमंडलीकरण और वैश्वीकरण, ये दो हालात जो बने हैं, इसके पीछे क्या स्थिति रही, ये भी बहुत बड़ी मायने रखता है, क्योंकि हम वर्तमान को तभी समझ सकते हैं जब हम अपने भूत को जानेंगे कि हमारी वर्तमान हालात जो है वो कैसी है। इसको जानने से लिए हमको अपने भूत को जानना होगा कि हमारे पहले क्या स्थिति थी जिसके वजह से हम अभी इस हालात में हैं। तो भूमंडलीकरण और वैश्वीकरण, ये हालात बने, इसको जानने के लिए पहले हमें हम लोग किस तरीके से इस हालात में आए हैं इसको जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ दे रहा है कि इतिहास के हर दौर में मानव समाज एक दूसरे से ज़्यादा नज़दीक आते गए हैं। प्राचीन काल से ही यात्री, व्यापारी, पुजारी, तीर्थ ज्ञान, अवसरों और आध्यात्मिक शांति या उत्पीड़न यातनापूर्ण जीवन से बचने के लिए दूर दूर की यात्राओं पर जाते रहे हैं। अब इतिहास अगर आप उठा के देख लें, पढ़ लें, तो आपको मालूम चलेगा कि प्राचीन काल से ही बहुत से ऐसे यात्री थे जो एक देश से दूसरे देश आते थे और जाते थे। उसी तरह व्यापारी जो थे व्यापार करने के लिए, पुजारी जो थे या तीर्थ ज्ञानी यात्री जो हो गए, तो पुजारी और तीर्थयात्री जो है धार्मिक स्थानों की यात्रा करते थे। कुछ लोग जो थे ज्ञान के अवसर में आते थे, जैसे आपने पढ़ा होगा कि बहुत से ऐसे चीनी और चीनी यात्री जो थे वो ज्ञान लेने के लिए हमारे देश आते थे। तो उसी तरीके से इसके अलावा उत्पीड़न या यातनापूर्ण जीवन से, अब मान लीजिए कि कहीं उन पर अत्याचार हो रहा है तो वहाँ उस अत्याचार से वे बचने के लिए क्या करते थे, उस स्थान को छोड़ देते थे और दूसरे स्थान पर चले जाते थे। तो अपनी यात्राओं में ये लोग तरह तरह की चीज़ें, अब एक स्थान से दूसरे स्थान जब ये गए तो अपने साथ बहुत सी चीज़ें भी लेकर के जाएंगे। जाहिर सी बात है कि उनके पास जो है वो सब लेके जाएंगे। तो जैसे पैसा, मूल्य मान्यताएं, यानी वो कौन-कौन से ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं, कौन-कौन से खान-पान करते हैं, ये सभी चीज़ें वो अपने साथ लेकर के जाएंगे। हुनर, उनके काम, उनके विचार, उनके जो आइडिया है, वो भी वो लेकर के जाएंगे। आविष्कार और यहाँ तक कि कीटाणु और बीमारियों को साथ भी लेकर चलते रहे हैं। निश्चित तौर पर जब एक जगह से दूसरे स्थान पे जाएंगे तो वो अपना सब कुछ लेकर के जाएंगे, ये मैंने अभी आपको बताया। और इसका ताज़ा तरीन उदाहरण आप लोग देख सकते हैं कि जो अभी हमारे देश में जो कोविड नाइन्टीन की हालात बनी हुई है, ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी देश से ही होकर के आई है। तो ये कब कैसे आई? जब वहाँ से लोग आए तब आए। तो निश्चित तौर पर जब पुराने ज़माने में भी लोग आते थे तो वो अपने साथ पैसे लाते थे, अपने हुनर लाते थे, यानी काम उन वो जो करते थे, काम करने के जो तरीके थे, आइडिया थे, वो लेकर के आते थे। उनकी जो आइडियोलॉजी थी, विचार थे, उनके जो आविष्कार थे, ये सभी चीज़ें और साथ साथ बीमारी और कीटाणु भी लेकर के आते थे। 300 ईसा पूर्व में समुद्री तटों पर होने वाले व्यापार के माध्यम से सिंधु घाटी की सभ्यता भी सभ्यता इस इलाके से जुड़ी हुई थी जिसे हम आज पश्चिमी एशिया के नाम से जानते हैं। यानी 300 ईसा पूर्व जो हमारा सिंधु घाटी की सभ्यता है उससे भी क्या था, बहुत ज़्यादा पहले ही से हमारा जो था लगाव था। तो आज जो हम उसे पश्चिमी एशिया के नाम से जानते हैं तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण थी। ये अब से नहीं बल्कि पुराने ज़माने से भी। जैसे सिंधु घाटी की जो सभ्यता है उस समय आपको मालूम चलता था कि मिस्र और मेसोपोटामिया से भी हमारा संबंध था, यानी वहाँ से भी भारत के लोग जो थे व्यापार करते थे। यहाँ का है कि हजार साल से भी ज़्यादा समय में से मालदीव के समुद्र में पाई जाने वाली कौड़ियाँ, कौड़ियाँ जो पहले मुद्रा के रूप, मुद्रा के रूप में इस्तेमाल की जाती थी। लोग कहते, आप कहावत भी सुने होंगे कि ये तो कौड़ी के भाव भी नहीं बिकेगा। तो शुरू शुरू में जो होता था कि जब तक मुद्रा नहीं आई थी, रुपये नहीं आए थे, तो उस समय कौड़ी चला करता था। तो कौड़ियों का भी इस्तेमाल जो था उस समय मुद्रा के रूप में किया जाता था। और ये कौड़ियाँ जो थी एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचती रहती थी, जैसे चीन और पूर्वी अफ्रीका तक पहुंचती रही है। कहाँ से? मालदीव से। तो मालदीव में जो समुद्र में कौड़ी पाई जाती थी उसका जो विस्तार है वो चीन और अफ्रीका तक हो गया। बीमारी फैलाने वाले कीटाणु का दूर दूर तक पहुंचने का इतिहास भी सातवीं शताब्दी तक ढूंढा जा सकता है। यानी बहुत से ऐसी बीमारियां थी जो सातवीं शताब्दी तक एक स्थान से लेकर के दूसरे स्थान तक पहुंच गई। उसी तरह आगे कह रहा है कि तेरहवीं सदी के बाद तो इनके प्रसार को निश्चय ही साफ देखा जा सकता है। यानी तेरहवीं शताब्दी के बाद जो है ये और ज़्यादा तेज़ी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक फैले। क्या फैले? तो कीटाणु फैले और बीमारियां फैली। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये भूमिका देख ली इस अध्याय की।
यहाँ आप देख सकते हैं एक चित्र दिया है जिसमें स्मृति शिला में पानी के एक जहाज का चित्र दिया गया है और ये चित्र बना है नौवीं शताब्दी के। तो इस समय आप इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि कितना ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता था समुद्र के व्यापार को उस समय। यानी समुद्र व्यापार जो था उस समय भी हुआ करता था और समुद्र व्यापार जाहिर सी बात है कि होगा तो एक दूसरे देशों से हमारा जो है संपर्क बनते रहेगा। तो जब एक देश दूसरे देशों से संपर्क में आएंगे तो वहाँ के विचार को भी अपने साथ साझा करेंगे, वहाँ के जो बाकी सभी चीज़ें हैं उनको भी ये एक दूसरे से साझा करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। तब तक आप पढ़ते रहें, सीखते रहें, देखते रहें। धन्यवाद।